एक तंत्रिक बाबा ने महिला के घर नीबू काट कर पहले तो महिला को घर में बाहरी बादा होने की बात वताई फिर इस बादा से घर में किसी कीम्रती होने का डर दिखाया जब महिला तंत्रिक की इस बात से सैमत हो गई तो तंत्र विध्या से इस बादा को दूर करने का दावा किया जी हाँ ऐसा ही एक मामला बढ़वाय नगर के बेवाय वकानन्द कॉलोनी निवासी महिला के साथ घटित हुगा दरसल खरगोंचले के बढ़वाय श्तेत बेवेकानन्द कॉलोनी की एक रहवासी महिला ने बढ़वाय थानी में रिपोर्ट दर्ज करवाई की जिसमें महिला ने बताया कि एक तांत्रिक बावा राकिश ने मेरे घर में बाहरी बादा दूर करने के नाम पर मुझसे एक लाक उननचस हजार रोपे ठग लिये पुलिस ने इसका खुलासा किया तो ठग गरो का परदाफास हुआ जिसमें पुलिस ने चार आरोपियों को ग्रफतर किया है और आरोपियों से 51,000 रोपे सहत दो मोबाईल बरामत किये इस मामले में टी आई जगदिस गोयल ने बताया कि नर्मदा रोड इस्तित बेवेकनन कॉलोनी निवासी एक महिला ने 19 सितमबर को एक लिखेते शिकायती आविधन थानी में दिया था इस आविधन पर उसने संकरवावा धरमेंद्रवा दो अन्य व्यक्तियों द्वारा तांत्रिक पिधा के आधार पर मृत्यू का भय दिखा कर मुझसे कुल 1,99,000 रोपे एट लिए मामले को संग्यान में लेते हुए टीम गटिर की गई टीम सदश्यों ने परकरण से जुड़े आरोपी राकिश्वावा को ओमकारेश्वर से धरमेंद्रनात प्रेमनात को बलवाडा और अजय उर्फ अज्जू वगेल को ओमकारेश्वर से पकड़ा है और इने कस्टडी म में लेकर सक्त पूश्टाच की जा रही है पूश्टाच में आरोपियों ने पुलिस को पूरी गटना के बारे में विस्तार से जानकारी दे कर जुर्म कबूल किया है पुलिस ने इस मामले में बेविंधाराओं के तैत परकरण दर्ज कर आरोपियों को जेल भेजा है ये दिनांक 1921 को फरियादी कलपना राटोर निवसी बढ़वा थाने पर उप्रस्तित आई थी इसमें कुछ बेक्तियों के विरुद्ध तांत्रिक विद्या और मत्युका भाई दिखा करके ठगी करने का आरोप लगाया था जिसकी सुचना वरिष्ट अधिकारियों को दे कर गया था अुछला वरिष्ट के उसमें अपराद पंजी बद्य करके आपके बताया कि महिला उंगारेश्वरा कारी में नवक्रिम हें और वहीं पर इनके नियुक्ज़ से नियुकरी तुन पर निक कहते हैं और इस बहादे महीला के घर गये, जब महीला बिमार थी, इन्होंने वहाँ पर निम्गू काठ करके घर के आसपस रेखा और महीला को बताया कि तुमारे घर में किसी के मक्तिय होने वाली है और इसमें पूजा पाट करना पर एगा चुकि महिला खुद भी उस वक्त बिमार थी इसलिए वो घबरा गई थी तो उसने तुरंट इनको उपाए और उसके निराकरण के लिए बताया तो इन्होंने पूजा पाट के नाम पर पांच हजार रुपे लिए उसके बाद में एक दिन बाद फिर इन्होंने चुवालिस अजार रुपे उससे लिए और पूजा पाट करने के लिए उंकारे सवर में जब पूजा पाट स्टार्ट हो रहे थी तो इन्हीं का एक साती आजाई बेहोसी के नाटक करने लगा और फिर इन्होंने उसको फिर डर रुपय की और डिमांड की जिसकी पूर्ती की इसमें उसके बाद 25,000 रुपय और इन्होंने मांगे चुकि महिला के पास में अब कोई पैसा था नहीं तो इसलिए वो पुलिस की मदद के लिए थाने आए पुलिस ने 4 रुपयों को पकड़ा है उनके कबजे से 99,000 रुपय के जन्वाओना यह चारो आरोपयों का करत्य था हमने चारो आरोपयों को ग्रफतार करके न्याले पेस कर दिया इसमें एक आरोपी है राकेश पिता सुबा सुनगर यह निवाची बंजर का है थाना विगन गाउन शित्र का दूसरा है धर्मेन पिता श्रवन सपेरा जैती का ह तीसरा है आजय उर्प अज्जू नारायन बगेन ये नया बस्टेंड के पीछे उंकारेश्वर का है चोता है प्रेमनात पिता गपुनात ये गोपट गिरी थाना हतो इंदोर का है चूंकि चारो अरोपी उंकारेश्वर में ही रहते थे और वहीं पर इनकी मुलाकात ही और व बड़वाय से युडिनेउज के लिए सौनू नायक की रेपोर्ट